हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? तो देखो आज हम बात करेंगे अपने चैप्टर नंबर सेवन की। चैप्टर नंबर सेवन में हमें जो चीजें पढ़नी है, जो थ्योरीज हमें पढ़नी है, हम उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो देखो टॉपिक हमारे पास क्या है, अदर इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशंस। अगर आप रिकॉल कर पाओ तो इससे प्रीवियस टॉपिक तक में हमने किसके बारे में बात की थी कि <coughs> वर्ल्ड बैंक क्या है, आईएमएफ क्या है, वो कैसे फंक्शंस करते हैं। बट वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के अलावा कुछ और भी अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, वर्ल्ड वाइड लेवल पर। तो अभी आज की क्लास में हम उन्हीं इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बात करने वाले हैं, राइट, ठीक है। चलो सबसे पहले बात करते हैं जो बेसिक हमें inroduction पोर्शन दिया हुआ है उसकी बात कर लेते हैं कि हमारे पास ये क्या है। ओके, सो देखो, International Economics Organization provide business and governments loans for sustainable economic development and for normal business functions. सबसे पहले स्टूडेंट्स आप ये समझो कि इन ऑर्गेनाइजेशंस का काम क्या है। As I cleared you in the previous video as well कि ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन स्टूडेंट बनाई जाती हैं, इनका काम क्या है? इनका काम होता है जितने भी वर्ल्ड वाइड लेवल पे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो कंट्रीज हैं, उनको इकोनॉमिकली क्या करना, उनको इकोनॉमिकली अपलिफ्ट करना, राइट। इनका काम होता है उनको फंडिंग्स देना, फंडिंग्स दे करके जैसे भी जो हो सके क्या करना, एक अपलिफ्टमेंट लेके आना, जिससे कि वर्ल्ड वाइड लेवल पे क्या हो सके, जिससे कि वर्ल्ड वाइड लेवल पे आपका ट्रेड जो है वो बहुत स्मूथ हो सके। जस्ट अ मोमेंट स्टूडेंट्स, या ठीक है, ओके, चलो। तो इस चीज का काम होता है और साथ ही साथ में इनका ये भी काम होता है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, ठीक है, या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज है, उनमें फाइनेंशियल एड्स प्रोवाइड करना, उनकी ट्रेड पॉलिसीज को बनाना, इस तरीके से बनाना कि वहां पे ट्रेड करना आसान हो सके, ट्रेड का अपलिफ्टमेंट करना आसान हो सके। That is the case for international business, right? That is the case for international economic organisations. चलो आगे बात करते हैं। These institutions provide assistance in various spheres including macroeconomic policy. अब ये जो ऑर्गेनाइजेशंस है, जैसे कि मैंने कहा, इनका काम सिर्फ इतना नहीं है कि आपको ये हेल्प करेंगे लोन देने में, नहीं, आपकी कंट्री की पॉलिसीज कैसी होनी चाहिए जिससे कि रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ आपका ट्रेड करना आसान हो सके, ज्यादा से ज्यादा ट्रेड आपके देशों में आए। ये पॉलिसीज को बनाना, इन पॉलिसीज को एक्चुअली में बनाने में हेल्प करना भी किसका काम होता है, इन ऑर्गेनाइजेशंस का काम होता है, राइट। आगे में क्या दे रखा है देखो, including macroeconomic policies, tax policy and revenue administration, expenditure management, monetary policy, exchange rate system, financial sector stability, legislative trade works and macroeconomic and financial statistics. International institutions provide financial, economic, technical and advisory assistance to different economies to help them face global challenges and sustain economic development. Various international organizations like UNCTAD. आज हमें इसके बारे में बात करना है, ठीक है। World Bank, the International Monetary Fund and World Trade Organization play a pivotal role in international business for both developed and developing countries, ठीक है। तो ये ऑर्गेनाइजेशंस के कुछ नाम दिए गए हैं, इन ऑर्गेनाइजेशंस में कैसे क्या काम किए जाते हैं वो आज हमें डिस्कशन करने हैं, ठीक है। जैसे लास्ट हमने पढ़ा था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, आज वर्ल्ड बैंक आईएमएफ के बारे में पढ़ेंगे। और जो भी स्टूडेंट्स आपको कोई भी डाउट हो, कैसा भी डाउट हो, प्लीज चैट बॉक्स में लिखते जाना, साथ साथ में मैं आपको चीजें क्लियर करता जाऊंगा, राइट। चलो आगे मूव करते हैं। सबसे पहले आज हम समझते हैं कि UNCTAD क्या है। देखो, जब सबसे पहले जब वर्ल्ड ट्रेड शुरू हुआ, ठीक है, कंट्रीज एक दूसरे के साथ ट्रेड करना शुरू किया, तो उस टाइम पे जो सबसे ज्यादा फेमस आप कह सकते हो, तो अगर कोई था तो वो क्या था, गैट था। लेकिन गैट के साथ बहुत सारी समस्याएं थी, और क्या समस्याएं थी ये प्रीवियस चैप्टर्स में हम डिस्कशन कर चुके हैं। इसीलिए गैट को खत्म करके सबसे पहले क्या निकाला गया, UNCTAD। अब ये क्या था, The principles and procedures underlying it were regarded as the fundamental cause of the weak bargaining position in tariff reduction negotiations. सबसे बड़ी प्रॉब्लम गैट में ये आती थी कि जो टैरिफ का नेगोशिएशन था, it was not that strong, ठीक है। प्रॉब्लम ये था कि इसके अंदर कि मतलब टैरिफ, जिसका मेन मोटिव था कि इंटरनेशनल ट्रेड को अपलिफ्ट कैसे किया जाएगा टैरिफ्स को कम करके, वो टैरिफ्स कम कर पाना पॉसिबल नहीं था, right, of the less developed countries. Though GATT had made a very significant contribution to the liberalization of international trade in the post-war era, it was condemned since most of its benefits accrued to the advanced nations. वो कह रहे हैं कि देखो सब कुछ ठीक था, लेकिन इसको बहुत ज्यादा कंडेम किया गया क्योंकि इसके अंदर क्या था कि इसका ज्यादातर फायदा गैट का किसको मिलता था, जो दुनिया के एडवांस नेशन होते थे, या आप कह सकते हो जो डेवलप्ड नेशन होते थे उनको। ओके, आगे हमें क्या कह रहा है कि the first United Nations Conference on Trade and Development met in March 1964 in Geneva, Switzerland. It was an ad hoc gathering of representatives of about 120 states which were members of the United Nations. So this led to a turning point in international economic relations, ushering a new era in the evolution of world trade and development. It represented the first major endeavor to examine all the problems of international economic relations with special reference to the needs of the developing countries. ठीक है, <coughs> तो अगर देखा जाए तो फिर क्या किया गया, पहली बार इंटरनेशनल इकोनॉमिक रिलेशन को स्टैब्लिश करने के लिए और वर्ल्ड ट्रेड में एक रेवोल्यूशन लाने के लिए, ठीक है, इसको स्टार्ट किया गया। चलो अब फंक्शंस, कोई स्टूडेंट लाइव है तो प्लीज जो डाउट है पूछें। चलो, the Trade and Development Board has four subsidiary organs to assist it. देखो वो कह रहे हैं कि जो ट्रेड एंड डेवलपमेंट बोर्ड है उसने क्या किया है, अपने चार सब्सिडरी ऑर्गन बनाए हैं। What do we mean by four subsidiary organ student? जिसे आप समझ रहे हो कोई भी एक बॉडी होती है, डायरेक्टली वो कैसे काम करे, वो अपने डिवीजन्स बनाते हैं, वो डिवीजन जो कि पर्टिकुलर काम में स्पेशलाइज्ड हो। अब जैसे एक एग्जांपल लो, अब हमारे पास मान लो मैं पुलिस का एग्जांपल लेता हूं। अगर मान लेते हैं कि किसी का कोई इंटरनेट के थ्रू कोई भी किसी तरह का फ्रॉड हुआ है, ठीक है, या किसी भी तरह की इंटरनेट की मदद से एक पर्सन के साथ किसी भी तरह का इलीगल एक्टिविटी कंडक्ट की गई है। अब आप ये केस पुलिस में लेके तो जाएंगे, लेकिन पुलिस में एक डिपार्टमेंट है which is cyber cell, right. तो आप इस केस को साइबर सेल में लेके जाते हो। सिमिलरली विमेन के केस में कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो विमेन के केस की जो प्रॉब्लम है वो कहाँ जाता है, विमेन सेल के अंदर जाता है, राइट। तो ऐसे हर एक ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, अपने फर्दर सब्सिडरी ऑर्गेनाइजेशंस बनाते हैं जो स्पेसिफिक जो एरियाज होते हैं वहां पर टारगेट करते हैं। जैसे कि पहले में क्या दिया हुआ है, committee on commodities, committee on manufacturers, committee on shipping and committee on invisible items. Invisible item I just hope आप सबको याद होगा, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के अंदर मैंने बताया था इनविजिबल आइटम्स का मतलब क्या होता है, सर्विसेज, राइट। तो कमोडिटीज उसने यहां कवर कर लिया और इनविजिबल आइटम्स को यहां पे, तो इस तरीके से डिवीजन दिया हुआ है। अब आगे समझो, As the focal point for the integrated treatment of trade and development, UNCTAD interacts and cooperates with a variety of other organizations with and outside the United Nations system. These include the following. वो कह रहे हैं कि जो इनका मेन फोकस क्या है, इनका मेन फोकस है कि यूनाइटेड नेशंस और जो बाकी ऑर्गेनाइजेशंस है उनके साथ कोलैबोरेशन करके रखना, ठीक है, जिससे कि ट्रेड अच्छा हो सके। तो कह रहे हैं कि कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशंस है, पहला world trade organisation, and I really don't think कि डब्ल्यूटीओ आपको समझाने की जरूरत है <coughs> क्योंकि प्रीवियस टॉपिक जो था स्टूडेंट हमने पूरा का पूरा डब्ल्यूटीओ के बारे में ही कवर किया। तो UNCTAD and WTO have been joining forces to ensure a better functioning of the multilateral trading system. In April 2003, the organization signed a memorandum of understanding providing for cooperation and consultations on their uh, technical assistance activities and for the conduct of joint studies in the selected issues. UNCTAD and WTO interact frequently and the intergovernmental process in both organizations are often attended over the same government representative. ठीक है, तो ये चीजें हैं। कोई है स्टूडेंट ऑनलाइन? चलो नेक्स्ट है international trade centre. So the ITC is jointly sponsored by UNCTAD and WTO operational uh, enterprise oriented aspects for trade development with an emphasis on trade promotion. तो आईटीसी का जो मेन मोटिव है स्टूडेंट वो क्या है, वो है कि इन दोनों के साथ एक तरीके से इंटरेक्ट करना और इंटरेक्ट करने के बाद ट्रेड प्रमोशंस की पॉलिसीज को डेवलप करना।
In contrast to UNCTAD, whose technical assistance is primarily tailored by to tailored to governments, ITC's technical assistance focuses on assisting business in developing countries. वो कह रहे हैं कि देखो यूएनसीटी जो है इसका मेन फोकस स्टूडेंट क्या है कि गवर्नमेंट्स के हिसाब से अपनी जो भी टेक्निकल असिस्टेंस है, जो पॉलिसीज है बनाना, जबकि आईटीसी फोकस करता है कि डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर जो बिजनेस है वो प्रमोट होने चाहिए, वो प्राइवेट सेक्टर्स को भी अपील करता है, right. Both UNCTAD and WTO are represented in the Joint Advisory Group supervising ITC's work, and UNCTAD has a number of joint technical assistance activities with ITC, right? चलो नेक्स्ट हमारे पास दे रखा है United Nations Regional Commissions and UNDP, UNCTAD cooperates with these international entities on project by project basis, be it in relation to research projects, joint workshops, seminars, or technical assistance. Since UNCTAD has no representatives in the field, the United Nations Development Program country, uh, country offices are also used to support UNCTAD activities in various countries, right? Next है Bretton Woods system. I think आप लोगों ने स्टूडेंट जब आपने फॉरेन एक्सचेंज रेट पढ़ा होगा, चाहे uh, अपने ग्रेजुएशन में या मैं ट्वेल्थ को अगर रिकॉल कराऊं तो ब्रेटन वुड सिस्टम के बारे में पढ़ा होगा। Uh, 1944 में क्या हुआ था स्टूडेंट्स कि जब लाइक नाइनटीन <coughs> 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई, 1918 तक चली, पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी वो शैकल्ड, ठीक है, पूरी तरीके से शेक हो चुकी थी। फिर 1939 में दोबारा वर्ल्ड वॉर हो गई। उससे पहले 1929 के अंदर इकोनॉमिक क्राइसिस आ गए थे, है ना, ग्रेट डिप्रेशन सुना होगा आपने। ये इवेंट्स के बाद हुआ ये कि ना कंट्रीज ने महसूस किया कि एक काम करते हैं, हम एक ऐसा सिस्टम डेवलप करेंगे जो सिस्टम इंटरनेशनल लेवल पे जो ट्रेड के बैरियर्स हैं उनको खत्म करेगा, उनको अपलिफ्ट करने में मदद करेगा। लेकिन उसके लिए सबसे पहले हमें कॉमन करेंसी सिस्टम चाहिए कि जब वर्ल्ड आपस में ट्रेड कर रहे हैं तो उस केस में उन्हें क्या चाहिए, एक कॉमन करेंसी चाहिए जिसकी वजह से ट्रेड करना थोड़ा सा क्या हो सके, फीजिबल और थोड़ा सा क्या हो सके, पॉसिबल। तो उस टाइम पे 1944 के अंदर ब्रेटन वुड्स सिस्टम जो था, जिसकी वजह से इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड सामने आया और वर्ल्ड बैंक भी सामने आया, तो ब्रेटन वुड्स सिस्टम में स्टूडेंट्स क्या किया गया, ऑलमोस्ट ब्रेटन वुड्स सिस्टम में 45 कंट्रीज थी जिन्होंने साइन किया था कि अभी से लेके ऑनवर्ड्स जो है वर्ल्ड में जो ग्लोबल करेंसी के तौर पे, इंटरनेशनल पेमेंट करेंसी के तौर पे जो करेंसी एक्सेप्ट की जाएगी वो कौन सी होगी, US dollar. And that is the reason student के यूएस डॉलर जो है वर्ल्ड में ज्यादातर जो पेमेंट्स की जाती है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में वो यूएस डॉलर में की जाती है, क्योंकि वो जो, जो ये ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुआ उसने कंट्रीज से यही डिसीजन के ऊपर सिग्नेचर करवाए कि आपको ये चीज माननी पड़ेगी, राइट। तो यही है Bretton Woods institution. The World Bank and UNCTAD Uh, cooperate in the delivery of some technical assistance and capacity building programs. The UNCTAD Secretariat, through the debt management, um, debt management financial aid program, is also an active member of the later agencies task force on finance statistics, which is standard by the IME, right? चलो आगे देखते हैं एम्स क्या देख के कोई स्टूडेंट ऑनलाइन है क्या? रिप्लाई कर दो अगर ऑनलाइन है तो चैट में। लगता है कोई नहीं है। चलो aims of UNCTAD. The important aims of UNCTAD include a research and support of negotiations for commodity agreements. सबसे पहला काम क्या है कि आपको रिसर्च करना है एंड सपोर्ट करना है किस चीज को लेके, जो भी नेगोशिएशंस, ये टी है, this is negotiations for commodity agreements. B, technical <clears throat> technical elaboration of new trade schemes. C, various promotional activities designed to help developing countries in the areas of trade and capital flows. तो ऐसा कुछ खास नहीं समझने के लिए। आगे बात कर लेते हैं features of UNCTAD. UN General Assembly has laid down certain essential functions of, देखो फंक्शंस और feature student, it is something जो आपको अच्छे से दिमाग में रखना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपके एग्जाम में आता है, तो इसलिए ध्यान से समझना हमें। So UN General Assembly has laid down certain essential functions of UNCTAD. Accordingly, it shall promote accelerated development of the less developed regions of the world by dealing properly with the problem of slow expansion of exports confront, confronting the less developed countries. देखो एक बात समझना, अभी आगे हम डिटेल में करेंगे ही। जैसे ना एक वर्ल्ड बैंक बनाया गया, ये जो वर्ल्ड बैंक स्टूडेंट बनाया गया है इसको स्टैब्लिश करने के मोटिव ही दो थे। सबसे पहला मोटिव वर्ल्ड बैंक का ये है कि 2030 आते आते बाय ईयर 2030 जो वर्ल्ड के अंदर जो ऑलमोस्ट पॉवर्टी का जो इंडेक्स चल रहा है वर्ल्ड के अंदर, वो ये है कि करीबन शायद टोटल वर्ल्ड की पॉपुलेशन में फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट के आसपास लोग जो है बहुत कम पैसा कमा रहे हैं, और वो लोग जो दिन का ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सौ रुपए के आसपास, अगर डॉलर के टर्म में बात करूं तो 1.5 डॉलर पर डे का कमा रहे हैं। ऐसे लोगों की जो परसेंटेज है वो वर्ल्ड बैंक ये चाहता है कि बाय 2030 कैसे भी करके रिड्यूस, पूरे वर्ल्ड में, किसी एक कंट्री में नहीं, पूरे वर्ल्ड में, कि ये रिड्यूस होके सिर्फ एक या दो परसेंट रहनी चाहिए। ये टारगेट है वर्ल्ड बैंक को बनाने का, ठीक है। और दूसरा काम क्या है वर्ल्ड बैंक को बनाने का, कि जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज है उनकी पॉलिसीज को ऐसे अमेंड करना कि ज्यादा से ज्यादा ट्रेड उन देशों में लाया जा सके, ठीक है। तो यही चीज हमें समझनी है। तो देखो पहले मैं फंक्शंस क्या दे रखे हैं, to promote international trade between the developed and under developed countries. International trade को प्रमोट करना, चाहे डेवलप्ड हो चाहे अंडर डेवलप्ड कंट्री हो। Special emphasis should be laid upon the accelerated development of the under developed countries.
मेन एम्फेसिस आपको देना है किसके ऊपर, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज के ऊपर, क्योंकि देखो डेवलप्ड कंट्रीज के पास अलग अलग सोर्सेज हैं जिनसे वो अपनी फंडिंग ले लेते हैं, उनके पास स्ट्रैटेजीज है जिससे वो अपने ट्रेड को डेवलप कर लेते हैं। प्रॉब्लम जो है स्टूडेंट वो किसके साथ है, प्रॉब्लम जो मेन आती है वो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज के साथ आती है या डेवलपिंग कंट्रीज के साथ आती है, क्योंकि उनके पास इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए जो स्ट्रैटेजीज चाहिए वो नहीं है, राइट। तो ये एक चैलेंज आता है। नेक्स्ट हमें क्या दे रखा है, to formulate the principles and policies on international trade. वो कह रहे हैं कि एक और जो प्रॉब्लम है वो किस चीज की है, <coughs> जो फंक्शन है प्रिंसिपल और पॉलिसीज बनाना। याद करो इससे प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा था टैरिफ्स और नॉन टैरिफ बैरियर वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था ना कि आपको ये देखना कि कब कहां कितने टैरिफ बैरियर जरूरी हैं, कब टैरिफ बैरियर से कंट्रीज के अंदर रुक, रुक, आ, मतलब रुकावट आ सकती है, कब आपको प्रोटेक्शन देने की जरूरत पड़ सकती है अपने डोमेस्टिक ट्रेड को। तो ऐसी पॉलिसीज इंटरनेशनल ट्रेड में बनाना। To negotiate multilateral trade agreements, multilateral trade agreements को नेगोशिएट करना। नेगोशिएट करने का मतलब क्या है पहले आप ये समझो। सुन, जो बार बार ये वर्ड आ रहा है negotiate, negotiate, negotiate simply means कि एक ऐसे पॉइंट पे आना जो डेवलप्ड कंट्रीज के भी फायदे में हो और जो डेवलपिंग या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हो उनके फायदे में भी हो। क्योंकि देखो आप एक बात समझो, जो डेवलप्ड कंट्रीज है वो तो कोशिश यही करेंगे ना कि पॉलिसीज ऐसी बन जाएं, गाइडलाइंस ऐसी बन जाए, रूल्स ऐसे बन जाए या टैरिफ पॉइंट्स जो है वो ऐसे बन जाए जिससे कि उनके देशों को इंडिपेंडेंटली ज्यादा फायदा हो। तो इनका काम है इसको रोकना। To make proposals for implementing its principles and policies. वो कह रहे हैं प्रपोजल्स बनाना, ठीक है, किस चीज के लिए प्रपोजल बनाना, ताकि जो भी प्रिंसिपल्स हैं और पॉलिसीज हैं उनका इंप्लीमेंटेशन जो है इफेक्टिव तरीके से किया जा सके। To promote research and support negotiation for commodity agreements, technical elaboration of new trade activities. तो ये बिल्कुल पहले वाला पॉइंट ही हो गया जो अभी हमने जस्ट अभी किया था, तो ऐसा कुछ खास है नहीं इसमें। To generally review and coordinate the activities of other institutions within the fold of United Nations relating to international trade and economic development. इस चीज को देखना कि जो अदर इंस्टीट्यूशंस हैं, जो भी इंटरनेशनल अदर इंस्टीट्यूशंस हैं, लाइक मान लो मैं कहता हूं आईएमएफ हो गया, या मैं कहता हूं कि वर्ल्ड बैंक हो गया, ठीक है, तो ये जो अदर इंस्टीट्यूशंस है या वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ये जो अदर इंस्टीट्यूशंस हैं, इन इंस्टीट्यूशंस की जो भी पॉलिसीज आ रही हैं, ये जो भी काम कर रहे हैं, उन चीजों को देखना कि वो भी अलाइंड होनी चाहिए किसके साथ, आपकी पॉलिसीज के साथ, राइट। नेक्स्ट है to act as a centre for harmonious trade related policies of government and regional economic groupings, right. तो उनका काम है कि एक harmonious trade related policies of government के लिए एक प्लेटफॉर्म देना कि मतलब जितने भी अदर इंस्टीट्यूशंस है जो कि इस पॉइंट को कहीं ना कहीं एक्सप्लेन करता है, राइट। चलो आगे बात करते हैं स्टूडेंट्स, हमारे पास क्या है।
India and UNCTAD. चलो तो यहाँ पे हमारे पास क्या दे रखा है, India is the founder member of UNCTAD. As per the latest news, India continues to be among the top 10 countries in terms of foreign direct investment inflows globally and the fourth in developing Asia, as per the World Investment Report 2016 by the United Nations Conference for Trade and Development. ये आपको देखो पता ही है स्टूडेंट्स कि इंडिया में एफडीआई लगातार बढ़ता जा रहा है, ठीक है। अभी तो रिसेंटली भी बात मैंने आपको बताया भी था कि जो आ, मतलब जो आपका एफकैट करके जो है, मतलब आ, चार, चार, हाँ, चार या पांच यूरोपियन यूनियन के जो कंट्रीज हैं, they have decided कि वो इंडिया में अगले आने वाले 15-20 साल के अंदर they will invest somewhere around 100 billion, ठीक है, 100 बिलियन डॉलर वो इंडिया में क्या करने वाले, इन्वेस्ट करने वाले हैं। और अगर मैं 2024 के रिपोर्ट्स के हिसाब से बताऊं तो Elon Musk, right, Tesla owner, SpaceX owner, उन्होंने भी ये डिसाइड किया है कि वो इंडिया में करीबन 20-30 बिलियन डॉलर का जो अपना टेस्ला का प्लांट है वो लगाएंगे। Might be, might be possible Reliance के साथ मिलके लगाएंगे, बट अभी चांसेस हैं कि वो आएंगे। पहले उनको ये था कि 20 और 21 और 22 अप्रैल को उनको इंडिया विजिट करना था, बट वो प्लान कैंसिल होके पोस्टपोन हो गया, बाद में करेंगे। तो बात सारी की सारी यहाँ पे किस चीज की बात यही है कि आ, जो इंडिया है UNCTAD के हिसाब से कौन कौन से नंबर पे आ रहा है, <coughs> वर्ल्ड में टॉप 10 पे और एशिया में फोर्थ नंबर पे। A surge in investment in the first 4 months of 2016 is mainly on account of the Make in India initiative. अब ये सब कुछ जो आपके देश में ज्यादा से ज्यादा पैसा आ रहा है, ज्यादा से ज्यादा मनी आपकी कंट्री में आ रही है, उस मनी के आने के पीछे की जो सबसे बड़ी वजह है स्टूडेंट वो कौन सी है? उसके सबसे पहली और सबसे बड़ी वजह है स्टूडेंट आपके कंट्री में मेक इन इंडिया, या आप ऐसा कह सकते हो जो हमारे करंट प्राइम मिनिस्टर हैं उनके एफर्ट्स। जो हमारे करंट प्राइम मिनिस्टर है वो अलग अलग कंट्रीज में विजिट कर रहे हैं और उन वो जो विजिट कर रहे हैं उनके विजिट का जो मेन रीजन है स्टूडेंट वो क्या है? वो उनके विजिट का मेन रीजन ही है कि जो फॉरेन से जो कंट्रीज हैं, जो कंपनीज है, बड़ी बड़ी कंपनीज, वो हमारे देश में आके मनी को इन्वेस्ट करें, राइट। देखो एक बात समझो, मैं बहुत सिंपल सी बात आपको यहाँ पे क्लियर करता हूँ। लगातार लोग ये बोल रहे हैं कि देखो हमारे प्राइम मिनिस्टर घूम रहे हैं, घूम रहे हैं, घूम रहे हैं, ठीक है। अब इसे घूमने को हटा करके आप इसे मीटिंग लो। अगर आप में से कोई भी ऐसा स्टूडेंट है आ, जिसके फादर एक थोड़ा सा एक अच्छे लेवल पे बिजनेस कर रहे हैं, तो आपको शायद पता होगा कि आपके फादर भी अलग, या फादर या मदर या ब्रदर या सिस्टर, कोई भी आपका जो क्लोज वन है जिनको आप जानते हो, रेगुलर आप उनको वॉच करते हो, सो I think आपने ये देखा होगा कि वो भी मीटिंग्स के लिए अलग अलग जगह जाते होंगे, राइट। कभी यहाँ मीटिंग के लिए जा रहे हैं, कभी वहां मीटिंग के लिए जा रहे हैं, मतलब डिफरेंट प्लेसेस पे वो क्या करते हैं, मीटिंग के लिए जाते होंगे। क्यों जाते हैं मीटिंग के लिए? क्योंकि मीटिंग के लिए जाएंगे अलग अलग लोगों से तभी तो बिजनेस आएगा। तो जब तुम ये मान रहे हो कि तुम्हारे पेरेंट या तुम्हारे जो भी रिलेटिव है, तुम्हारे जो फ्रेंड है, वो मीटिंग करने जाते हैं अपने बिजनेस के एक्सपेंशन के लिए, सो इस बात को डाइजेस्ट करना इतना मुश्किल क्यों है कि आपके prime minister is doing the same thing.
वो कंट्रीज में घूमने नहीं जा रहे, जब वो दुनिया के किसी भी देश में किसी भी बिजनेसमैन के पास या किसी भी गवर्नमेंट के पास जा रहे हैं, so majorly he is going to attract the foreign capital, कि हम आपको वो सारी चीजें देंगे जो आपको चाहिए, बट आप अपना बिजनेस हमारे देश में लेके आइए। So that is the idea, right? ठीक है। सो आगे में क्या दिया हुआ है, initiative alongside liberalization measure reforms initiated by the National Democratic Alliance NDA, NDA government मतलब वही मोदी जी की government, which make an attractive investment decision according to Nagesh Kumar, who heads the South Southwest Asia office of the United Nations Economic and Social Commissions. यहाँ पे क्या दिया हुआ है आपको कि लिबरलाइजेशन मेजर्स, ये समझ लेते हैं। मुझे जहां तक याद है स्टूडेंट्स, आप लोगों ने डेफिनेटली एलपीजी पॉलिसीज को पढ़ा होगा, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, तो ये वही है। लिबरलाइज्ड पॉलिसीज का मतलब होता है स्टूडेंट्स आपको ऐसे पॉलिसी मेजर्स ऑफर करना जिनके through what I can do, जिनके through I can attract more and more foreign capital, right. Liberalisation का मतलब होता है अपने देश के अंदर ऐसी पॉलिसीज बनाना कि जिससे आपके देश में बिजनेस प्रमोट हो, अपनी कंट्री के अंदर ऐसे रिफॉर्म्स को लेकर के आना, चाहे लाइसेंसिंग सिस्टम को ईज करना, चाहे आपके जो इन्वेस्टमेंट स्कीम्स है उनको रिवाइज करना, जिससे कि आपके देश के लोग तो बिजनेस करें ही करें, साथ में जो इंटरनेशनल वर्ल्ड में जो मतलब जो, जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में जितनी भी कंपनीज हैं, they will also find easy, right, कि भाई हाँ ये कंट्री बढ़िया है इन्वेस्टमेंट करने के लिए क्योंकि यहाँ पे ईज रहता है, राइट। चलो।